नमस्ते बच्चों, आज मैं शरणागत पाठ जो आपने क्लास इलेवन में पढ़ा है, इसकी पुनरावृत्ति कराऊँगी। मैं रिवीजन करा रही हूँ, या आपका पाठ पढ़ा हुआ है। तो मैं बच्चों ये पूरा पाठ नहीं पढ़ती हूँ, इसकी सारांश में बताती हूँ आपको। सबसे पहले मैं वृंदावन सॉरी वृंदावन लाल वर्मा जी का मैं आपको कवि परिचय, लेखक परिचय बताऊंगी। ये आधुनिक काल के रचनाकार हैं। इनकी अधिकांश रचनाएं ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पर आधारित है। इन्होंने कुछ सामाजिक उपन्यासों की भी रचना की है। रचनाएं मृग नयनी, झांसी की रानी, विराट की पद्मिनी आदि। इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार से पुरस्कार सम्मानित किया गया था। इनकी रचनाओं की भाषा सहज और सरल है। अब मैं ये सारांश आपको समझाऊंगी। शरणागत, शरणागत का अर्थ होता है शरण में आए हुए, अर्थात आपके पास कोई आपके घर रुकने के लिए आया है, उसे कहते हैं शरण में आए हुए शरणागत। अब सारांश समझिए। रज्जब जो कि रज्जब जो कि कसाई है, अपना रोजगार करके ललितपुर लौट रहा था। साथ में उसके द्वारा कमाई करीब दो तीन सौ की बड़ी रकम और उसकी बीबी थी। बड़ी रकम उस समय दो तीन सौ बहुत होते थे। रास्ता काफ़ी सुनसान था। रज्जब कसाई था जात का। वो दो तीन सौ रुपये लेकर अपनी पत्नी के साथ लौट रहा था। रास्ता काफ़ी सुनसान था। बीच में ही उसकी पत्नी की तबीयत खराब हो गई, जिसके कारण उसने यह तय किया कि मड़पुरा गांव में रात भर के लिए रुक जाए, क्योंकि बैलगाड़ी किराए पर करने में ज़्यादा खर्च आता। लेकिन उसकी समस्या यह थी कि गांव के लोग उसे जानते थे कि वह कसाई है, इसलिए कोई भी आश्रय न देगा। उसने अपने व्यवहारियों से यहाँ रात भर के लिए स्थान देने के लिए प्रार्थना की, लेकिन सभी ने उसे मना कर दिया। अंत में उसने गांव के एक ठाकुर, बच्चों ठाकुर इस पाठ का मेन कैरेक्टर है, मेन चरित्र है, पात्र है, ठाकुर के घर जाने का निर्णय किया। ठाकुर का छोटा सा मकान था। ध्यान दीजिए, यहीं से ठाकुर की पूरी चरित्र आ जाएगा या ठाकुर के बारे में। ठाकुर का छोटा सा मकान था। गांव के लोग ठाकुर को डर के मारे राजा कहा करते थे। परेशानी का मारा रज्जब उसी ठाकुर के घर अपनी बीमार पत्नी को लेकर जाता है। ठाकुर के पूछने पर रज्जब उसे अपनी परेशानी बताता है। रात भर के लिए दो हाथ जगह देने के लिए प्रार्थना करता है। ठाकुर के पूछने पर वह यह बताता है कि वह कसाई है, जिसे सुनते ही ठाकुर नाराज हो जाता है। तब रज्जब कहता है कि जब किसी ने जगह नहीं दी तो राजा की शरण में आया हूँ। अंत में ठाकुर यह कहता है कि अपनी चिल्लम ले आओ, अपनी पत्नी को लेकर हमारी पौर के एक कोने में पड़े रहना। ठाकुर ने यह पूछा कि कुछ नफा हुआ है तो रज्जब ने कहा बस पेट के लायक कुछ मिल गया है, और रज्जब अपनी पत्नी के साथ वहां सो गया।
काफ़ी रात बीते, कुछ लोग ठाकुर के घर के बाहर आकर कहते हैं कि आज कुछ भी हाथ नहीं लगा है। ठाकुर पूछता है कि कोशिश की थी। इस प्रश्न के जवाब पर उन्होंने कहा कि एक कसाई रुपए बांधे इसी ओर आया है। यह सुनते ही ठाकुर ने कहा कि कसाई का पैसा नहीं छुएँगे। लोगों ने उसे शुद्ध करने की बात की और चले जाते हैं। ठाकुर साहब उठकर देखता है कि सवेरा होने के बाद भी कसाई नहीं गया तो वह उसे तुरंत बाहर निकल जाने का हुक्म देता है। उस समय रज्जब की पत्नी एक कदम भी चलने के लायक न थी। वह जाकर एक पेड़ के नीचे बैठ जाता है और सोचता है कि उसकी पत्नी शायद कुछ समय के लिए ठीक हो जाए, परंतु ऐसा नहीं हुआ। अंत में उसने एक गाड़ी किराए पर लेकर आगे जाने का निर्णय किया। बड़ी मुश्किल के बाद उसे एक छोटी जाति का व्यक्ति अधिक किराया लेकर ले जाने के लिए राजी होता है, परंतु पत्नी की अधिक तबीयत खराब होने की वजह से रज्जब को दिन भर इंतजार करना पड़ा। वह गाड़ीवान को जल्दी से चलने के लिए कहता है तो गाड़ीवान अधिक किराए की मांग करता है। तब कसाई दया की बात करता है, जिसे सुनकर गाड़ीवान को हंसी आ गई। वह गाड़ीवान को पैसा देता है, तब गाड़ीवान आगे चलता है। कुछ दूर चलने के बाद शाम हो जाती है। रास्ता काटने के उद्देश्य से रज्जब ने बातचीत की पहल की और गाड़ीवान से पूछा कि गांव यहाँ से कितनी दूर मिलेगा। इसी बीच रज्जब के मुंह से बातचीत के दौरान यह भी पता चलता है कि अगर गड़बड़ करेगा तो छुरी से काट कर फेंक दूंगा। यह सब सुनकर गाड़ीवान पूरी तरह से डर गया था। इस बातचीत के दौरान गाड़ी थोड़ी दूर चली होगी, बैल रुक गए। रास्ते में एक टुकड़ी खड़ी हुई थी, जिसमें से एक आदमी ने कहा कि खबरदार जो आगे बढ़ा। रज्जब ने देखा चार पांच लठैत रास्ता रोके खड़े थे। वे रज्जब से उसका नाम पूछते हैं और यह जानने की पर कि वह कसाई है, उसमें एक ने कहा इसका नाम रज्जब है, इसे छोड़ दो। लेकिन उसकी बात का अनसुना कर एक लठैत गाड़ी पर चढ़ जाता है और रज्जब को सारा माल निकालने के लिए कहता है। तभी नीचे खड़े व्यक्ति ने कहा, उतर आओ, उसे छोड़ दो, उसकी औरत बीमार है। गाड़ी पर खड़े लठैत ने कहा, मैं आपकी बात न मानूंगा। जिस पर नीचे खड़े लठैत ने कहा कि उसे छूना आ, मत, नहीं तो मैं तुम्हारी खोपड़ी चूर कर दूंगा, क्योंकि यह मेरी शरण में आया था। इतना कहने के बाद गाड़ीवान ने कहा कि इसे ठिकाने तक पहुंचाना और इस बात का जिक्र किसी से मत करना, नहीं तो जलाकर खाक कर दूंगा। जिस लठैत ने रज्जब के सिर पर वार करने की कोशिश की थी, वह दुखी होकर यह कहता है कि दाऊजी, मैं आगे से आपके साथ कभी नहीं आऊँगा। दाऊजी यह बात सुनकर कहते हैं कि मत आना मेरे साथ, मैं अकेला ही काफ़ी हूँ, लेकिन बुलिंदा बुदेल सॉरी बुंदेला शरणागत के साथ कभी धोखा नहीं करता। तो बच्चों, ये मैंने आपको पूरी कहानी बताई है सारांश में। बुंदेला यहाँ ठाकुर साहब ही हैं। तो अगर ठाकुर का चरित्र चित्रण आता है या ठाकुर के विषय में आता है तो आप जितना इस कहानी में ठाकुर के बारे में पढ़े हैं या मुझसे समझे हैं वो आप पूरा लिख देना। धन्यवाद बच्चों।